हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। चलिए आज बनाते हैं veg biryani या नगेट बिरयानी। नगेट का बिरयानी बनाए हैं, कटहल का बिरयानी हमने तो वीडियो में डाला है, आप जाके चेक कर सकते हैं, वो भी बहुत ही अच्छी बनी थी और ये भी बिरयानी हमारी बहुत ही अच्छी बनी है। आ, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर करिए दोस्तों के साथ। और जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, जिससे नोटिफिकेशन हमारा आपको मिलता रहे जो वीडियो हम डालें। तो हमारा ये बिरयानी बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब बना है दोस्तों, आप ट्राई करिए। तो चलिए अब बिरयानी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सोया बिरयानी बनाएंगे और एक बाउल के करीब हमने लिया है बिरयानी के लिए सोया, या इसको नगेट बोलते हैं। तो एक कटोरी हमने लिया है। अब इसको एकदम गर्मा गर्म पानी से इसको भिगो देंगे ताकि एकदम सॉफ्ट हो जाए। देखिए इस तरीके से हमने भिगो के रख दिया है और इसको भिगो के एक घंटे के लिए कम से कम छोड़ दीजिए, बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। अब हमने लिया है चावल। चावल हमने दो कटोरी लिया है। पानी रख दिए हैं उबलने के लिए और उसमें खड़े मसाले कुछ हमने डाल दिया है और चावल को हमने आधा घंटा पहले भिगो के रखा था। जैसे कि बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, सब कुछ हमने डाला है और दालचीनी भी डाल दिए हैं। और इस पानी में दो चम्मच हमने ऑयल भी डाला है ताकि हमारा चावल एकदम खिला खिला अलग रहे। तो इसको दोस्तों 80% केवल पकाना है, ज़्यादा इसको नहीं पकाना है, नहीं तो ये चावल हमारा बहुत ज़्यादा गल जाएगा तो अच्छा नहीं बनेगा। अब हम डालते हैं इसमें नींबू का रस। अगर आपके पास नींबू हो तो ज़रूर डालिएगा। इससे होता ये है कि चावल हमारा एकदम वाइट वाइट रहता है और चावल एकदम अलग-अलग खिल के आता है। तो ये देखिए हमारा चावल एकदम अच्छे से पक गया है। करीब 80% हमें पकाना ही है। तो अब चलिए इस चावल को निकाल लेते हैं किसी डलिए में। अब हमने एक डलिया लिया है, इस चावल को निकाल लेते हैं। इसका पानी अलग कर लेते हैं और इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तो ये देखिए हमारा चावल बहुत ही अच्छे से कुक हो गया। तो इधर एक घंटे हो गए हैं, हमारा ये सोया बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, क्योंकि हमने गर्म पानी डाला था ना, इसलिए बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब इसको अच्छे से निचोड़ के पानी अलग कर लेते हैं और इसको साइड में रख लेंगे।
तो जितना सोया है सारा हम निकाल लेते हैं। देखिए कुछ इस प्रकार से खूब अच्छे से निचोड़ के पानी अलग कर लेना है। अब हम लेते हैं एक बाउल और उसमें डालते हैं फ्रेश घर का ताज़ा दही। आधा कटोरी हमने लिया है दही और दही को अच्छे से फेंट लेंगे। अब हमने डाला है इसमें लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट। दो चम्मच डाल दीजिए, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और हमने लिया है लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, हल्दी पाउडर, आधा आधा चम्मच सब डाल दीजिए और धनिया पाउडर। ये हम डालते हैं हमारी बिरयानी का जान। तो ये बिरयानी मसाला डालिए दोस्तों, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसको हम दो चम्मच डाल देते हैं और इसको मिक्स कर लेते हैं। तो सारा मसाला हमारा इसमें तैयार हो गया है और दही के साथ अच्छे से फेंट लेंगे। थोड़ा सा पानी डाल देंगे इसमें और थोड़ा सा ढीला हो जाए तो इसको मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा परफेक्ट तैयार हो गया। अब थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। नमक ज़्यादा बिल्कुल ना डालिएगा क्योंकि चावल में भी नमक डालना है। तो इसको भी मिक्स करके अब ये डालते हैं नगेट को। और इसको अच्छे से चला लेते हैं। पूरा नगेट हम डाल देंगे इसमें ताकि जो मसाला है ना बहुत ही अच्छे से कोटिंग हो जाए नगेट के अंदर। जब खाएँगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगेगा, अलग-अलग नगेट में फ्लेवर आएगा। और हमने डाला है गाजर बड़े स्लाइस का काट के और शिमला मिर्च, मटर अगर हो तो आप ज़रूर डाल दीजिएगा। और इन सबको अच्छे से मिला के 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे ढक के। बहुत ही अच्छे से हमारा ये कोटिंग हो जाना चाहिए। देखिए बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो चलिए अब इसको साइड रखते हैं। अब हमने लिया है दूसरी कढ़ाई और इसमें ऑयल डाले हैं चार से पाँच चम्मच और चार प्याज हमने छोटे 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 पतले स्लाइस का हमने कट कर लिया था और इसको सुनहरा तल लेंगे। तो ये देखिए हमारा एकदम पक गया है बहुत ही अच्छे से प्याज। और गोल्डन फ्राई करिए।
ये देखिए हमारा पक गया है, अब हम इसको निकाल लेंगे। तो सेम ही कढ़ाई में हमने जीरा डाला है और कुछ प्याज। इस प्याज को आप चाहें तो पीस के भी डाल सकते हैं, हमने तो नहीं पीसा है, ऐसे ही डाला है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और हमने डाला है ये जो मैरिनेट करके हमने रखा हुआ है ना नगेट को, सब उसी में डाल देंगे। और दो खूब अच्छा लाल टमाटर कट करके हमने डाला है। तो ये देखिए कितना मज़ेदार ज़ोरदार लग रहा है ना। तो ऐसे ही अगर सब्जी खाना चाहते हैं, नमक वमक डाल के पका के खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। ये देखिए हमारा बहुत ही मसालेदार सब्जी बनके तैयार हो गई। इसको भी थोड़ा सा ढक के पाँच मिनट के लिए एकदम मीडियम फ्लेम पे ढक के इसको पका लेंगे, ताकि अच्छे से हमारा सब्जी भी पक जाए और बहुत ज़्यादा गलाना भी नहीं है। अब दूसरी कढ़ाई लिए हैं हम और उस मसाले को सब डाल देंगे नगेट के साथ। तो पूरा नहीं डालेंगे अभी, थोड़ा ही डालेंगे। एक चम्मच हमने डाला है पुदीना पाउडर और कसूरी मेथी, तो दोनों डाल के क्रश डाल दीजिए। और चावल में हमने डाला है नमक, नमक डाल के मिला लेंगे। अब देखिए ये चावल हमारा कितना खिला खिला है ना, बहुत ही अच्छा लग रहा है, सब दाने अलग-अलग हैं। तो थोड़ा चावल अब डाल देंगे ऊपर से और बहुत ही अच्छे से इसको फैला लेंगे। और फिर से वही ग्रेवी डालेंगे मसाला वाला और फिर से दोबारा चावल डाल देंगे। तो इसे दो तीन लेयर कर दीजिए ना, तो बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाता है। फिर से हम डालेंगे सब्जियों को और ये लास्ट है। अब हम डालेंगे कसूरी मेथी आधा चम्मच, पुदीना पाउडर आधा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच। तो ये देखिए कलर कितना अच्छा लग रहा है मेरा। अब लास्ट में डालते हैं चाट मसाला। अगर आपके पास हो तो ज़रूर डालिए, इससे भी बहुत ही अच्छा खट्टापन आता है, अच्छा लगता है टेस्ट। अब ब्राउन ओनियन हमने जो करके रखा है इसको भी डाल देते हैं। अब लास्ट में डालते हैं केवड़ा जल, या तो गुलाब जल आपके पास हो तो वो डाल सकते हैं, एक चम्मच।
बहुत ही अच्छे से चारों तरफ से फैला के डाल लीजिए। अब मेन चीज़ पड़ेगा देसी घी। देसी घी तो डालना बहुत ही ज़रूरी है, चार से पाँच चम्मच आप ज़रूर डालिए, इससे भी फ्लेवर बहुत ही अच्छा उभर के आता है। थोड़ा सा हमने डाला है बिरयानी मसाला और फिर से डाल रहे हैं पुदीना, कसूरी मेथी और हरी इलायची। अब डाल के इसको धीमी आंच पे, एकदम धीमी आंच पे पाँच मिनट पकाइए ताकि एकदम अच्छे से आपस में मिलजुल जाए। तो ये देखिए हमारा हो गया है। अब इसको सर्व करते हैं।